Bhagalpur मधुसुदनपुर थाना क्षेत्र के कंजिया पुल के पास देर रात हाईवा और जायलो गाड़ी में भिड़ंत। भागलपुर मधुसुदनपुर थाना क्षेत्र के कंजिया पुल के पास देर रात हाईवा और जायलो गाड़ी में भिड़ंत हो गई, जिसमें जायलो गाड़ी के ड्राइवर धर्मेंद्र यादव की अस्पताल ले जाने के क्रम में मौत हो गई। घटना के बाद पुलिस ने जब गाड़ी की जांच की, तब उसमें कई बोतल शराब के मिले। वहीं बताया जा रहा है कि जायलो का ड्राइवर शराब के नशे में धुत था और तेज रफ्तार के कारण हाईवा से टक्कर हो गई, जिसमें चालक की मौत हुई है। वहीं मृतक के परिजन का कहना है कि ड्राइवर भाड़ा लेकर बांका से भागलपुर आ रहा था। रात में ही जब ड्राइवर के मोबाइल पर परिजनों ने फोन किया तो पुलिस वाले ने घटना की सूचना दी, जिसके बाद परिजन अस्पताल पहुंचे हैं। वहीं गाड़ी में शराब मिलने को लेकर पुलिस छानबीन में जुट गई है। वहीं शराब के रैपरों को पुलिस ने जला दिया है। पुलिस को अंदेशा है कि गाड़ी से शराब की तस्करी की जा रही थी और गाड़ी में और भी लोग मौजूद होने की संभावना जताई जा रही है, जो घटना के बाद फरार हो गए हैं। भागलपुर से अभिषेक आनंद की रिपोर्ट।